5000 साल पहले, जिसे कांस्य युग कहा जाता था, जिस दौरान छोटे-छोटे गांव हुआ करते थे, उस समय क्या आप 160 एकड़ में फैले किसी शहर की कल्पना कर सकते हैं? जी हाँ, एक ऐसा शहर जिसे पुरातन विभाग ने भी कांस्य युग का NEW YORK माना। इस शहर की योजना जिस आधुनिक अंदाज में बनाई गई है, वह न केवल आम इंसान को हैरान कर देती है, बल्कि पुरातत्वविदों को भी हैरानी में डाल देती है। हम जिस 5000 साल पुराने शहर की बात कर रहे हैं, यह शहर इजराइल में तेल अवीव से करीब 50 किलोमीटर दूर उत्तर में स्थित एन एसोर साइट पर है। जानकारों ने इसे पूरी तरह से नियोजित एक कॉस्मोपॉलिटन और प्लान्ड शहर बताया है। उनका अनुमान है कि 160 एकड़ में फैले इस शहर में करीब 6000 लोग रहा करते होंगे। इस शहर के बारे में पुरातन विभाग ने अपने आधिकारिक बयान में यह कहा कि यह कांस्य युग का NEW YORK था। खुदाई के दौरान पुरातत्वविदों को कांस्य की कई छोटी-छोटी जानवरों की आकृतियां मिली। इतना ही नहीं, रिहायशी इलाके, सार्वजनिक स्थल, औजार, मूर्तियां और मिट्टी के बर्तन भी मिले। विशेषज्ञों के अनुसार यह शहर मुख्य रूप से कृषि पर निर्भर रहा होगा। पुरातन विभाग के एक बयान में यह भी कहा गया है कि इस आकार का शहर बगैर पूर्व योजना और प्रशासनिक तंत्र के मुमकिन नहीं हो सकता। उम्मीद है आपको इस वीडियो से जानकारी मिली होगी। तो दोस्तों, अगर आप पुरातत्व जगहों और चीज़ों में दिलचस्पी रखते हैं तो ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।